गुरु के ज्ञान का टीका मेरे मस्तक पे लग जाए। गुरु के ज्ञान का टीका मेरे मस्तक पे लग जाए। मैं ना सोचूं ना कुछ समझूं, मैं ना सोचूं ना कुछ समझूं, गुरु ज़हन में बस जाए, गुरु ज़हन में बस जाए। समस्त गुरु शक्तियों को प्रणाम, उपस्थित भव्य आत्माओं की भव्यता को प्रणाम। स्वभाव में जीने का, विभाव से विरमित होने का ज्ञान देती है यह जिनवाणी। आत्मानंद को प्रगटाने का और आत्मा में रहे हुए मोह और शोक के दुष्चक्र को दूर करने का बोध देती है यह आगमवाणी। और इस आगमवाणी को सुनने वाले लोग न केवल इसको सुनते हैं, सुनने के साथ-साथ आत्मनिरीक्षण भी करते रहते हैं, अपने अंतर की प्रतिलेखना करते रहते हैं कि हमारे भावों में कब कहाँ कैसे विभाव उदय में आते हैं। जब हम अपने भावों में उठने वाले विभावों को पहचानना शुरू कर देते हैं तो समझना कि अब हम उस विभावों से मुक्त होने के पथ पर गतिशील हो गए। पहचानने मात्र से जब तक अपने विभावों का विज्ञान समझ नहीं आता तब तक ये विभावों की जकड़न में जी बंधा रहता। और विभावों की पहचान, विभावों का विज्ञान उसे समझ में आता है जो व्यक्ति निमित्त को अपने विभाव का जनक नहीं मानता। जब तक एक व्यक्ति बाहरी निमित्त को अपने विभाव का जनक मानता है तब तक वो अपने विभावों का सम्यक विज्ञान उपलब्ध नहीं कर पाएगा। बेटी ने कुछ ऐसा आचरण किया कि आपको गुस्सा आया, आपने उसको बोला, उसने सामने से प्रतिवार किया और अब बेटा बोल करके पैर पटक के चला गया। अब आप बैठे बैठे गुस्सा करते हो खुद पर, बच्चे पर, कर्मों पर, परिस्थितियों पर, आज की सभ्यता संस्कृति पर, आज के जमाने पर, कलयुग पर इतना सारा गुस्सा निकालते हो। नॉर्मल है ये घटना। दस में से नौ लोग बेटे के द्वारा गुस्सा किए जाने पर वापस गुस्से में आते हैं। अब विभावों का विज्ञान जानने वाला साधक क्या करेगा?
जिसे अपने विभावों से विरमित होना है, जिसे अंतर यात्रा करनी है, वो क्या करेगा? क्या वह भी ऐसा ही करेगा? नहीं। तो क्या जबरदस्ती संभाव में रहेगा, चुपचाप बैठा रहेगा? घटनाओं का निरीक्षण तो करेगा ही, लेकिन ऐसे निरीक्षण नहीं करेगा कि पुत्र खराब है, ऐसा नहीं कहेगा कि जमाना खराब है, ऐसा नहीं कहेगा कि लोगों ने कैसी शिक्षा दे रखी है, इसके दोस्त कैसे हैं, चाल चलन खराब है, ऐसा कुछ भी नहीं कहेगा। वो ये जानेगा मुझ में विभाव क्यों आया। अगर वो ऐसा करता है तो उसको स्वतंत्रता है कि वो अपने विचारों को व्यक्त करे। हम पुराने लोग मजबूरी में भी काम करते थे क्योंकि बड़ों ने कह दिया है, माता पिता ने कुछ बोल दिया है, हमें नहीं अच्छा लगता तो भी पलट के जवाब हम नहीं देते थे, हम चुपचाप स्वीकार कर लेते। पर ऐसा थोड़ी था कि मन कहता था स्वीकार करो, ऐसा थोड़ी था। मन तो तब हमारा भी यही कहता था कि हमें ये काम नहीं करना, लेकिन हम मम्मी ने कहा इसलिए कर लिया। अगर मम्मी ने कहा मंदिर चलो, स्थानक चलो, चौमासा है, उपाश्रय में चलो, हमारा मन नहीं होता तो भी आ जाते, चलो मम्मी की बात रखो, नहीं तो मम्मी को गुस्सा आएगा, मम्मी दुखी हो जाएगी, हम आ जाते। आप अपने बच्चे को कहते हो, बच्चे नहीं आते। अब आप कहते हो तुम कैसे हो, हम कैसे थे। तो जो विभावों का विज्ञान जानने का वाला साधक है वो ये नहीं कहेगा कि कैसे बच्चे हैं, कैसा जमाना आया। वो कहेगा कि इसकी जगह मैं होता और मुझे ये चीज़ नापसंद होती तो मैं भी स्वीकार नहीं करता, लेकिन मैं खाली मजबूरी से, औपचारिकता से स्वीकार करता। और तब क्या होता, जबरदस्ती जाके बैठ जाता, मन कहीं और ही रहता। और अगर मम्मी के साथ चल भी पड़ता या पापा का दिया हुआ काम कर भी लेता तो भी मन ही मन तो उनके लिए बुरा बोलता रहता, क्या है, मुझे क्यों करवा रहे हो, मेरी क्या ज़रूरत है, खुद ही कर लो। मैं भी तो मन ही मन बोलता रहता। मेरा बेटा मन मन ही मन नहीं बोल रहा है, वो वचन से भी बोल रहा है। फर्क इतना आ गया कि हम मन ही मन बोलते और हमारी आने वाली संतति वचन से भी बोल रही है। ठीक है, अगर हम बदले नहीं तो क्या होगा और हम बदल गए तो क्या होगा। हमारा दृष्टिकोण थोड़ा बदल जाए, हम एक्सेप्ट कर लें, इट्स ओके, तुम्हें ना पसंद है, इट्स ओके, हमने अपनी बात रख दी, तुम्हें नहीं करनी है, इट्स ओके, हमारा कोई जोर जबरदस्ती नहीं है। तुम अपनी स्वतंत्रता से जीने के लिए, अपनी विचार शैली से जीने के लिए स्वतंत्र हो। हम तुम्हें नहीं कहेंगे, केवल तुम सोच लेना कि तुम जो कर रहे हो वो तुम्हारे लिए उचित है या नहीं। हमने ऐसी बात कही और अपने कोई आग्रह नहीं रखा, अपनी बात को पकड़ नहीं बनाई, ना उस निमित्त को दोष दोषारोपित किया।
उस निमित्त को भी नहीं कहा तुम गलत हो, तुम हमारे जैसे क्यों नहीं हो। हमने उस निमित्त को कोई दोषारोपण नहीं किया, ना उस निमित्त की किसी अन्य निमित्त से तुलना करी। उनकी संतान देखो, हमारी संतान देखो, हमारे जमाने के बच्चे देखो, इस जमाने के बच्चे देखो। हमने कोई तुलना नहीं करी, कोई आरोपण नहीं किया, कोई दोषारोपण नहीं किया। और तब हमारे हृदय में शांति रही। रही या नहीं रही? शांति रही। हमें क्रोध नहीं आया, हमें तनाव नहीं आया, हमें दुख नहीं आया। अब बताओ, क्रोध, तनाव और दुख ये तीनों आते अगर हमारे भीतर अस्वीकार भाव होता तो, हमारे भीतर दोषदर्शिता होती तो। दोषदर्शी आदमी, अस्वीकार भाव में जीने वाला आदमी को दुख आता, तनाव आता, क्रोध आता। और सम्यकदर्शी आदमी जिसने घटना को एज इज देखा, वो मना कर रहा है इट्स ओके, घटना वही है, सेम घटना है। सम्यकदर्शी आदमी क्या देखता है? स्वीकार है, उसकी इच्छा, आहा सोहम देवानुप्रिया। हमारा फर्ज था कहना, कह दिया। हमारी बात थी, हमने बोल दी, तुम मानो ना मानो तुम्हारी बात। ऐसा कह करके हमने छोड़ दिया होता और बाद में मन से भी छोड़ दिया होता, क्योंकि क्या होता है, बाहर से तो हम छोड़ देते हैं, क्योंकि हमें पता है कि आज का जमाना नहीं रहा कि हम अपने बच्चों के साथ आर्ग्यूमेंट्स करें। हम दो बोलेंगे तो वो चुपचाप नहीं सुनेंगे, वो दो को वापस चार बोलेंगे, सबको पता है। इसीलिए लोग क्या करते हैं, अपने बच्चों के सामने वापस बोलते नहीं है। बच्चों के सामने क्या, बड़ों के सामने क्या, या जहाँ भी उनको लगता है कि यहाँ बोलने पर क्या होगा, दो बोलूँगा तो चार सुनना पड़ेगा, आदमी चुप हो जाता है। समझदार आदमी बाहर से तो चुप हो जाता है, लेकिन इतना भी कोई हम समझदार नहीं है कि हम अंदर से चुप हो जाएं। हमारे भीतर तो कसरत चालू रहती है, भीतर बोलते रहते हैं, देख लिया ना, आखिर काम कोई नहीं आया ना। सही कहते हैं महाराज जी, दुनिया स्वार्थी है। हम मन ही मन उसके लिए फिर बोल रहे होते हैं। अब जब तक मन ही मन बोल रहे हैं तो बाहर बोलना, मन में बोलना, बोलना बोलना ही है, दोनों तनाव लाएंगे। बाहर बोलोगे तो वातावरण में भी तनाव आ जाएगा, मन में बोलोगे तो अंतर के वातावरण में तनाव आएगा, बाहर के वातावरण में नहीं आएगा। लेकिन अंतर में तनाव तो आ ही रहा है ना, दुख तो आ ही रहा है, गुस्सा तो आ ही रहा है, प्रतिक्रिया तो हो ही रही है। और फिर लोग पता है क्या कहते हैं? कहते हैं मैंने कब सामने बोला था जो, मैंने कब तेरे से लड़ाई की थी। अरे भैया मन मन में तो प्रतिक्रिया की थी ना। और फिर क्या बोलते हैं, हम तो कब से सहन ही कर रहे हैं। और फिर लोग सवाल भी करते हैं, महाराज जी हम इतना सहन करते हैं ना तो हमें और सहन करना पड़ता है। तो आप एक बात बताओ कि सहने की हद कब तक होती है? आखिर एक आदमी कब तक सहन करे?
सवाल उन, उनके हिसाब से उनको बिल्कुल ठीक लगता है कि वो लग, उनको लगता है कि हम सहन कर रहे हैं। पर आप बताओ, जो मन में असहिष्णु है क्या वो वाकई सहन कर रहा है? जो मन ही मन प्रतिक्रिया कर रहा है क्या वो वाकई सहन कर रहा है? नहीं तो कर रहा, कहाँ कर रहा है? वो मन से तो प्रतिक्रिया कर ही रहा है ना। और फिर लोगों से पूछता है कि मैं कब तक सहन करूं, मैंने कितना सहा है। हकीकत में वो सहना जो तुमने जबरदस्ती अपने मन को मारा, मन को दबाया, अपने मन ही मन दुख इकट्ठा किया, मन ही मन अस्वीकार भाव रखा, वो सहना सहना नहीं था, वो अपने साथ किया गया बलात् आचरण था। अब आपको क्या ऐसा नहीं करूं? मैं तो कहूंगी नहीं करो। तो क्या करो? इतना दृष्टिकोण सम्यक बना लो कि आपको जबरदस्ती में कुछ सहना ही ना पड़े। जिसका सम्यक दर्शन होता है ना, वो मजबूरी में नहीं सहता। और हम सारे लोग धार्मिक तो हैं, इसीलिए सहते तो हैं, और सुन भी रखा है कि सहन करना चाहिए, लेकिन हमारा सहना कैसा होता है? मजबूरी का नाम महात्मा गांधी। और हम सारे लोग मजबूरी में सहते हैं। और फिर पता है कैसे सहते हैं हम? सामने नहीं बोलते, उस वक्त नहीं बोलते, वो व्यक्ति चला जाए, वो निमित्त हट जाए, उसके बाद बोलते, उसके बाद अपनी रामायण महाभारत सब कुछ पेश करते हैं, उसके बाद अपने दुखड़े सुनाते, किसी और को सुनाते, उसको नहीं सुनाएंगे किसी और को सुनाएंगे, वो नहीं सुनेगा कोई और को पकड़ के बिठाएंगे, और जब कोई भी नहीं मिलेगा तो मनी मन मनी मन बोलते रहेंगे। और आप देखो कई लोग अकेले घर में बातें करते रहते, घर में अकेले हैं और बोले जाते हैं बोले जाते हैं, क्योंकि उनके भीतर भरा हुआ है। बुरी बात नहीं है बोलना, अच्छी बात है, लेकिन उनके भीतर भरा हुआ है इसलिए बोले जा रहे हैं। एक बार हम सड़क से गुजर रहे थे तो हमने देखा हमारे पीछे से एक महिला आ रही थी, जोर जोर से बोल रही थी। हमें लगा साथ में कोई होगा। जब हमारे बराबर आई तो हमने देखा कि उसको वो अकेली थी। वो हमसे आगे निकलती जा रही और बोलती जा रही है, बोले बोले जा रही थी। वो चौराहे पर आकर बस का इंतजार कर रही थी, तब तक भी बोले जा रही थी। हमने पीछे मुड़ के देखा उस महिला को, वो ऐसे बातें कर रही थी जैसे उसके सामने ही कोई खड़ा हो, लेकिन वो आकाश में बातें कर रही थी। आप क्या बोलोगे उसको? पागल है। हाँ पागल है ना, इस तरह से अकेले बातें करें। आपको बिल्कुल नहीं बोलूंगी पागल है, क्योंकि आप कहोगे मैं भी तो ऐसी हूँ। हम सब लोग ऐसे ही है, मनी मन मनी मन बोले जा रहे हैं, बोले जा रहे हैं। क्यों बोलना पड़ रहा है? क्योंकि हमें घटनाओं का यथार्थ अवलोकन करना नहीं आ रहा। घटनाओं का यथार्थ अवलोकन करना जिसको आता है उसको मनी मन जबरदस्ती ना सहना पड़ेगा, उसको ना इस तरह से बोलना पड़ेगा। वो क्या करेगा? घटनाओं का यथार्थ अवलोकन करने वाला किसी आदर्श को थोपेगा नहीं, किसी आदर्श वाक्य की वजह से घर में कलह पैदा नहीं करवाएगा। और जनरली देखो, कई घरों में कलह, कई समाजों में कलह, कई ग्रुप्स में कलह आदर्श वाक्यों की वजह से होते हैं। वो आदर्शों की पकड़ लेके बैठ जाते हैं। मैं बड़ा हूं, तुम छोटे हो, मैं समझदार हूं, तुमको कम अक्ल है। बड़ों की बात माननी चाहिए, बड़ों की बात माननी चाहिए। ये क्या वाक्य है? This is an ideal sentence ना, ये आदर्श वाक्य है। तो छोटे क्या कहते हैं? इसका मतलब समझदारी का ठेका साले सारे बड़ों ने ले रखा है क्या, कि बड़े ही समझदार होते, मतलब हम तो सब ना समझ ही होते हैं। अरे तुमने दुनिया ज्यादा देख ली, इसका मतलब ये थोड़ी है कि तुम ही समझदार हो गए। अब वो छोटे लोग सामने तो नहीं बोल रहे होंगे, वो मन ही मन ऐसा बोल रहे होंगे, है ना। और वो आपको नहीं बोल रहे होंगे, वो पीछे किसी और को बोल रहे होंगे। जब वो पीछे बोल रहे होते हैं तब हम लोग सुन लेते हैं कि हाँ ऐसा भी बोला जा रहा है, है ना। तो हो क्या रहा है, सम्यकदर्शी व्यक्ति क्या करता है, वो घटना का यथार्थ अवलोकन देता है। वो किसी आदर्श वाक्यों को बीच में ला करके ना परेशान होता है ना परेशान करता है। ऐसे रहने की हमारी प्रैक्टिस तो नहीं है। हमारे पास दो ही तरह की आदत है, या तो बोल देने की, या सुन करके फिर मन ही मन मन ही मन उसको वो मिक्सचर चलता रहता है मन ही मन, और वो मन ही मन मशीन चलती रहती है, उन बातों को वापस पचाती रहती है, ऊपर लाती है, नीचे ले जाती है, ऊपर लाती है, नीचे ले जाती, लेकिन मन ही मन सहन करते रहते हैं। और जो मन ही मन सहन कर रहा है वो आदमी बीमार पड़ रहा है। उस आदमी का चेहरा की लेश्या विकृत हो जाएगी। वो आदमी जब बोलेगा ना, कहेगा क्या बोलता क्या भूल जाता हूँ, बोलना क्या था भूल गया। वो आदमी जो मन ही मन चालू ही रहता है, मन ही मन अस्वीकार भाव में रहता है, अब देखो उसकी मेमोरी लॉस्ट होनी चालू हो जाएगी। और आप में से कई लोगों को तकलीफ होती है कि इतनी चीजें याद थी, अब सब भूल गया। अब मुझे सुबह कोई बात कहता है, दोपहर तक मैं भूल जाता हूँ। इतने पाठ याद थे, सारे पाठ भूल गया। दिमाग को पता नहीं क्या हो गया, दिमाग ही खराब हो गया। किसी चीज को बहुत पढ़ती हूँ याद ही नहीं होता, रोज पढ़ती हूँ फिर भी भूल जाती हूँ, रोज सुनती हूँ फिर भी कोई बात याद नहीं रहती। ये मेरे दिमाग को हो क्या गया? पता है क्या हुआ? शास्त्र की भाषा में कहेंगे ज्ञान आवरणीय कर्म बंध गया। ठीक है, बंधा कैसे? प्रैक्टिकली बंधा कैसे? जब आपका मन लगातार अंदर ही अंदर अस्वीकार भाव में जीने की वजह से विचारों का पिष्ट पेषण करता रहता है। पिष्ट पेषण का मतलब होता है जिन विचारों का को पीस दिया गया उनको दोबारा लाता है, फिर पीसता है, फिर तिबारा लाता है, फिर पीसता है, पीसे हुए को पीसता है। मतलब घटना हो चुकी, बात हो चुकी, खत्म हो गई, और फिर मन में घटना चालू है, फिर मन में उसको उठाता है, फिर उसको दबाता है, फिर उठाता है, फिर दबाता है, फिर जब कोई निमित्त बाहर वापस ऐसा आता है, उस निमित्त के साथ फिर पुरानी याद आती है, फिर पुरानी याद के साथ वो अंदर में मिक्सी चालू हो जाती है। तो ये जो हमारे भीतर में चल रहा है, इसकी वजह से हम प्रेजेंट में प्रेजेंट नहीं रह पाते। जो आदमी प्रसन्न भाव में नहीं रहता, जो आदमी वर्तमान में नहीं रहता, उस व्यक्ति को लगातार ज्ञान पर आवरण आता जाएगा।
जिसकी बुद्धि लगातार ऐसे विचारों के अंदर खोई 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 उदास दुखी परेशान सी रहती है, उसके ज्ञान पर आवरण आता जाएगा। धीरे धीरे उसका मति ज्ञान आवृत होता जाएगा, श्रुत ज्ञान आवृत होता जाएगा। और वो कहेगा पहले सब था अब सब भूल गया। वो दे, दोष तो देगा, कर्मों को दोष है, कहेगा कर्मों की वजह से ऐसा है, लेकिन वो कर्म कौन सा? उसका तनाव कर्म, उसका दुखी रहने का कर्म। और वो दुखी और तनाव में क्यों है? क्योंकि वो आदर्शों की पकड़ छोड़ने को तैयार नहीं है। इसीलिए जीवन को सुंदर और सफल बनाना हो, भविष्य को भी सुखमय बनाना हो, तो एक बात ध्यान रखना, आदर्श आदर्श ही होते हैं, उनकी पकड़ बना करके ना वर्तमान सुखी हो सकता है ना भविष्य। जो भी आदर्शों पे अड़े रहे, आप देख लो बड़े-बड़े घराने टूट गए, घटनाएं आप सबके सामने रहेगी। जो भी आदर्शों पर अड़े रहे, बड़े-बड़े घराने टूटे, बड़े-बड़े बिजनेस ठप हो गए आदर्शों की पकड़ की वजह से। और आदर्शों की पकड़ की वजह से लोग धार्मिक नहीं हो पाए। बड़ी उल्टी बात है, है ना? हमारी बात कॉन्ट्रोडिक्टरी लग रही होगी कि आदर्शों की वजह, पकड़ की वजह से लोग धार्मिक नहीं हो पाए, जबकि इस दुनिया में आदर्शवादी लोग धार्मिक कहलाते हैं। जो बड़ी ऊंची ऊंची बातें करते हैं ना, वे बड़े धार्मिक कहलाते हैं, आदर्शवादी बातें करते हैं, लेकिन हकीकत में वे धार्मिक हो नहीं पाते। और तब समाज उनके दो चेहरे देखता है, परिवार वाले उनके चेहरे देख करके हैरान होते हैं कि बातें आदर्शों की इतनी बड़ी, फिर भाई से भाई की पटती क्यों नहीं, फिर घर परिवार में शांति क्यों नहीं, एक दूसरे के साथ समायोजन एडजस्टमेंट क्यों नहीं? क्योंकि आदर्शों की बातें। और हमें समझ ही नहीं आ रहा कि आदर्शों की पकड़, जबकि आदर्श शब्द का मतलब क्या होता है? Aatmagyani Virat Guruji बताया करते थे, आदर्श का मतलब ही होता है दर्पण, एक काल्पनिक पैमाना, और हर आदमी उस काल्पनिक पैमाने को अपनाना चाहता है, लेकिन चूंकि वो काल्पनिक पैमाना है इसीलिए वो किसी का किसी के हाथ लगता ही नहीं, वो हमेशा दूरी बना रहता है। आदर्श हमेशा एक भविष्य में स्थापित चित्र होता है अथवा एक भूत की याद होती है। भूत की याद, जैसे कि आ, लोग कहते हैं कि वो प्राण जाए पर वचन न जाए, रघुकुल रीत सदा चली आई, प्राण जाए पर वचन न जाए। अब ये क्या है? एक आदर्श वाक्य है। अब लोग जब अपने अनुकूल दूसरों को बनाना चाहेंगे तो कहेंगे कि प्राण जाए पर वचन नहीं जाना चाहिए था, पर जब खुद का स्वार्थ आएगा खुद की मजबूरियां आएगी तब ऐसा कोई सेंटेंस याद नहीं आने वाला उनको, ख्याल में भी नहीं आने वाला है। और ये सबके साथ चल रहा है। और हम सब लोग एक आदर्श चेहरा अपना बनाने के चक्कर के अंदर जो प्रेजेंट चेहरा है उसको देखना पसंद नहीं करते। जो प्रेजेंट चेहरा है उसके प्रति हम सजग ही नहीं हो पाते, बल्कि उसको बदल भी नहीं पाते। और ये भी एक बहुत बड़ा कारण है कि हमारी पुरानी पीढ़ी और नई पीढ़ी के बीच में संवाद के ब्रिज खत्म हो रहे हैं। संवाद के ब्रिज खत्म हो रहे हैं। क्यों? क्योंकि पुरानी पीढ़ी के पास आदर्श वाली बातें हैं और नई पीढ़ी के पास वर्तमान की बातें हैं। और उस वर्तमान की बातों को आदर्श की बातों के साथ वे लोग तुलना करते रहते हैं। और तब हमेशा पुरानी पीढ़ी कहती है हमारे टाइम में तो ऐसा था, आज ऐसा हो गया। अथवा वो जो आदर्श की पकड़ पर पक, करने वाले लोग हैं वो कहते हैं यार चौथे आरे में ऐसा होता था, दूसरे आरे में ऐसा होता था, तीसरे आरे में ऐसा होता था, अब ऐसा क्यों नहीं होता? क्योंकि शास्त्रों में लिखा था, अब क्यों नहीं हो रहा है? अब दोनों के बीच में कोई तालमेल नहीं हो पा रहा है। अब आदर्श की पकड़ करने वाला आदमी हमेशा दूसरे को अपराधी बनाता रहता है, जाने अनजाने अपराधी बनाता रहता है, अंज दूसरे को गलत साबित करता रहता है। और जो वर्तमान में रह रहा होता है वो हमेशा आदर्श की बातों को वजह से एक दूसरे का विरोधी बना रहता है। हम देखें हमारे यथार्थ अवलोकन में बाधक क्या चीज बन रही है। हम विभावों का विज्ञान क्यों नहीं जान पा रहे? क्योंकि कई बार आदर्शों की पकड़ हमें घटनाओं को एज इज देखने में रोक लेती है। एज इट इज हम घटनाओं को देख ही नहीं पाते। अरे सामने वाले ने नापसंदगी जाहिर कर दी, छोड़ दो बात को, बोलने की क्या जरूरत थी, सोचने की क्या जरूरत थी, तुलना करने की, रेखांकन, चित्रांकन, व्याख्याकरण करने की जरूरत क्या थी? लेकिन हम करेंगे और फिर सारी व्याख्याओं के बावजूद लाएंगे क्या? स्वीकार भाव या अस्वीकार भाव, तनाव या शांति, दुख या प्रसन्नता। कुल मिलाकर के हम सबको पता है कि हम सारी व्याख्याओं के बावजूद लाने वाले दुख है, अशांति है, तनाव है, क्रोध है, शोक है, गम है, ठीक है। और इन सब चीजों को लाने वाला आदमी और फिर अपने आप को बोलता है मैं धार्मिक हूं, कैसे हो सकता है? तो धार्मिक आदमी कौन होगा? जो आदर्शों की पकड़ करके ना बैठता है, जो वर्तमान की घटनाओं को यथावत देख पाता है। जो यथावत देख पाता है वह सम्यक दर्शनी है। जो व्याख्याओं में उलझता है, पुराने के साथ तुलना कर रहा है, वह व्यक्ति जान ही नहीं पाएगा कि उसका दर्शन अयथार्थ होने की वजह से वो कषाय में जाता है। इसीलिए मिथ्या दर्शन का एक लक्षण है कि मिथ्या दर्शनी आदमी को तनाव में ले जाता है, मिथ्या दर्शन आदमी को कषाय भावों में ले जाता है, मिथ्या दर्शन आदमी को तनाव में ले जाता है। और सम्यक दर्शन तनाव मुक्त दर्शन।
सम्यक दर्शन का मतलब तनाव मुक्त दर्शन। और वहां आदर्शों की पकड़ नहीं होती। अगर कोई बात उचित है, कह दी गई है, लेकिन उसके बाद उसको पकड़ा नहीं गया, जकड़ा नहीं गया, लोगों को किसी प्रकार से कटघरे में नहीं खड़ा किया गया। और लोगों को कटघरे में नहीं खड़ा करना ये हमें सीखना बहुत जरूरी है, वरना अधिकतर ज्यादा धार्मिक लोग औरों को ज्यादा कटघरे में खड़े करते रहते हैं, कभी खुद को कभी दूसरे को। नहीं, दिमाग में कटघरे बनाते और उसमें खड़ा कर देते हैं, उसी में दलीलें करते रहते हैं, उसी के अंदर एक दूसरे के साथ तर्क वितर्क चलता रहता है और फिर एक दूसरे के सामने अपनी बातों की सफाई पेश की जाती है। ये अदालत, मानसिक अदालत जब तक हमारे भीतर चल रही है तब तक हम सम्यक दर्शनी नहीं है। और ये मानसिक अदालत है या नहीं, सबके अंदर चलती रहती है और हर आदमी उस मानसिक अदालत के अंदर कभी मुजरिम बनता है, कभी वकील बनता है और कभी जज बनता है। और यह हम खेल खेल रहे हैं अपने मन के अंदर, और इस पूरे खेल का परिणाम क्या हो रहा है? हमारी पूरी प्राण धारा, पूरी ऊर्जा अपव्यय हो रही, दुर्व्यय हो रही है, मिसयूज हो रही है, अब्यूज हो रही है, खत्म हो रही है, नष्ट हो रही है। और बदले में क्या मिल रहा है? देखो, मति मंदता, स्मृति विनाश, मेमोरी लॉस्ट होना, और प्राणधारा का दुर्व्यय होने के साथ में हमारे भीतर कमजोरी आना, खून की कमी होना, बीपी प्रॉब्लम, और ज़्यादा बढ़ जाए ये सारे दुख तो पहुंच गए हार्ट प्रॉब्लम तक। ये सारी परेशानियां हम ले रहे हैं। ज्ञानावरणीय कर्म, दर्शनावरणीय कर्म हम बना रहे हैं। क्यों बना रहे हैं? क्योंकि हमें घटनाओं को यथावत देखना नहीं आ रहा। छोड़ दो, चाहे कोई भी निमित्त आए, कैसे भी निमित्त आए, अपनी बात रखो, उसके बाद में बंद कर दो। जो आपका भाव उठा कह दिया, उसके बाद छोड़ दो। लेकिन आदर्शों की पकड़, सिद्धांतों की पकड़, बातों की पकड़ मत बनाओ। Aatmagyani Virat Guruji कहते हैं कि जो छोड़ने का पुरुषार्थ करे वो धार्मिक, और जो पकड़ने की कोशिश करे वह अधार्मिक। जो छोड़ने का पुरुषार्थ कर दे वो धार्मिक है। अब छोड़ने का पुरुषार्थ, अब हम लोग ये भी कोई बात हुई, छोड़ने का भी पुरुषार्थ करना पड़ता है। और एक्चुअली देखें तो आज की दुनिया में यही सबसे बड़ी बात हो गई, छोड़ने का पुरुषार्थ करना। हम ना यादों को छोड़ पाते, ना बातों को छोड़ पाते, ना तनावों को छोड़ पाते, ना आदर्शों की पकड़ को छोड़ पाते। इसीलिए क्या होता है, घटना इतनी सारी सबकी ज़िंदगी में अलग अलग परिदृश्य में घटती है, अलग अलग परिप्रेक्ष्य में घटती है। किसी का पुत्र के साथ, किसी का पिता के साथ, किसी का भाई के साथ, किसी का पति पत्नी के साथ, और कितने माता पिता को अपनी बढ़ती हुई संतान, युवा संतान के साथ में विचारों का तालमेल नहीं खाना, और इस वजह से घर में रोज अशांति रहना। क्यों? क्योंकि दोनों पकड़ बनाए हुए हैं। वो अपनी बात की पकड़, हम अपनी बात की पकड़। हम पुरानी सारी बातें उनके सामने प्रस्तुत करते हैं और वो कहते हैं हम पुरानी बातों के अनुसार जीने के लिए अगर पैदा होना होता तो हम पुराने युग में पैदा होते, हम नए युग में आए हैं तो हम नई सोच के साथ आए हैं।
अब दोनों के बीच में तालमेल नहीं होता। फिर हम धर्म की बात को उस वक्त बीच में लाते हैं और कहते हैं कोई बात नहीं, शास्त्रों में ऐसे ही लिखा है कि जब छठा आरा आएगा तब यही सब कुछ होगा। पर ये समाधान नहीं है। और मुझे नहीं पता शास्त्रों में जो लिखा है ये बात सच है कि नहीं, और शास्त्रों में तो लिखी नहीं, तो बात की व्याख्याओं में लिखी हुई बात है कि छठा आरा आएगा तब ऐसा ही सब कुछ होगा। अभी छठा आरा का भी तो बहुत दूर है, अभी तो पांचवा आरे की बात है। और फिर भी आरे का विज्ञान भी हमें नहीं पता कि आरा का मतलब क्या होता है, काल चक्र कैसे घूमता है, ये सब थोड़ी पता है हमें। हम तो खाली सुने सुनाई बात बोल देते हैं। क्यों बोलते हैं? ताकि हमें इन प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स का जब प्रैक्टिकल सॉल्यूशन करना नहीं आता तो हम किसी तरह से अपने दिमाग को एक आलंबन देने के लिए इन बातों का प्रयोग करते हैं एज ए टूल्स, या फिर लोगों को दोषारोपित करने के लिए एज ए टूल्स शास्त्रों की बातों का प्रयोग करते हैं। लिखा ही था ऐसा होगा, देख ही लो, हो ही रहा है। लेकिन धार्मिक आदमी वो नहीं है जो इन घटनाओं को या तो पलायन करता है या अब्यूज करता है या रिएक्शन करता है या मजबूर बन जाता है या घुटने टेक देता है। घुटने टेकना धर्म ने नहीं सिखाया, ना हिंदू धर्म ने सिखाया, ना जैन धर्म ने सिखाया कि हालातों के सामने घुटने टेक दो, सिद्धांतों की आड़ बीच में लाकर के, आदर्श बातों को बीच में लाकर के अपने घुटने टेक दो, ऐसा सिखाया गया। गीता क्या बोलती है? कृष्ण ने क्या किया? जरूरत पड़ी तो दूत बनकर के चले गए कौरवों को समझाने के लिए, जरूरत पड़ी तो सारथी बनकर के युद्ध क्षेत्र में पहुंच गए अर्जुन को सहारा देने के लिए। वो जब जो जरूरत पड़ती वैसा भी कर्म करने को तैयार थे। उन्होंने एक आदर्श चेहरा नहीं ओढ़ के रखा कि मैं तो Shri कृष्ण हूं, मैं भला एक दूत बन के कैसे कार्य कर सकता हूं, मैं भला एक सारथी का कार्य कैसे कर सकता हूं। कोई आदर्श चेहरा ओढ़ा उन्होंने? अरे जब जहां जैसी जरूरत पड़ती वैसा कार्य करने के लिए वो उस वक्त तत्पर हो जाते थे। और हम लोग, मैं तो ये हूं, मैं ये काम कैसे कर सकती हूं, ये हमारे पास पकड़ है, अपने चेहरों की पकड़। ये पकड़ बताती है कि हम हालातों के साथ चलने को तैयार, बदलने को तैयार, परिवर्तन को तैयार, यथार्थ स्थिति को देखने के लिए तैयार है ही नहीं। और तब क्या होता है, लोग क्या कहते हैं, धर्म मतलब पुरानी बात हो गई। लोगों ने धर्म को पुरानी चीजों के साथ जोड़ दिया, ऑर्थोडॉक्स बना दिया। क्यों बनाया? हम जैसे धार्मिकों को देख करके बनी ये बातें। हम जिस तरह के धार्मिक है उनको देख करके नई पीढ़ी को ऐसा ही लगता है कि ये धार्मिक मतलब ऑर्थोडॉक्स, धार्मिक मतलब प्रैक्टिकल प्रॉब्लम से पलायन करने वाले, धार्मिक मतलब प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स के सॉल्यूशन के लिए हमेशा पुराने बातों को बीच में लाकर बिठा देने वाले।
और सब जगह चल रही है बातें, मतलब ए ग्रेड से लेकर के जेड ग्रेड तक के सारे ही लोगों के बीच में ये सब कुछ बातें चलती है। कोई किसी पोस्ट पे बैठा हो, वो अपनी पुरानी पकड़ छोड़ने को तैयार नहीं होता। इसीलिए वर्तमान की समस्याओं को, वर्तमान के हालातों को बिना किसी तरह के प्रिजुडाइज्ड हुए, बिना किसी पूर्वाग्रह के हुए, बिना किसी धारणा से जकड़े घटनाओं को यथावत देखना हमें नहीं आता तो हम धार्मिक नहीं हो सकते। क्योंकि धार्मिक होने का मतलब है सम्यक दर्शनी होना, और सम्यक दर्शनी होने का मतलब है कि आप घटनाओं को एज इट इज देखना सीखें। हम सभी जो भी हमारे साथ घटनाएं घटती है, हम उसको यथावत देखना सीखें। और तब क्या होगा? यथावत देखने वाला, यथावत देखने वाला हर वक्त खोजी होगा, हर वक्त जागृत होगा, अभ्युत्थित होगा, अटेंटिव होगा, हर वक्त वो न्यूट्रल रह पाएगा। वो ना खुद को, ना दूसरे को, ना हालातों को, किसी को दोषारोपित नहीं करेगा। ध्यान दीजिएगा, यथावत देखने वाला ना खुद को, ना दूसरे को, ना हालातों को, किसी को दोषारोपित नहीं करेगा। हम सारे धार्मिक लोग क्या करते हैं? हम सारे धार्मिक लोग क्या करते हैं? खुद को भी दोषारोपित, अन्य व्यक्तियों को भी दोषारोपित, हालातों को भी दोषारोपित, लगातार लगातार किए जा रहे हैं। और ये कारण है कि हमारा धर्म सुगंधी नहीं दे रहा, बल्कि दुर्गंधी दे रहा है। जहां दोषारोपण वहां दुर्ग्रंथ, जहां सद्भावना वहां सुगंध। और सद्भावना तभी आ सकती है जबकि हम हालात को एज इट इज देख पाए, सॉल्यूशन उसी में से निकाल पाए। पुरानी बातों को बीच बीच में ला करके, आदर्श वाक्यों को दोहरा करके, आदर्शों की दुहाइयां दे करके किसी को भी अपराधी घोषित ना करे, किसी को कटघरे में खड़ा ना करे, किसी को भी कटघरे में खड़ा ना करें, क्योंकि कटघरे में खड़ा करना ही हिंसा है, मानसिक हिंसा। तुलना करना, ऊपर नीचे बिठाना, किसी को पक्ष विपक्ष में लाना मानसिक हिंसा है। और ये मानसिक हिंसा लगातार जारी है, इस नाम पे जारी है। मैं पिता हूं, मेरा तो रिस्पेक्ट होना चाहिए, मैं सास हूं, मेरा कहना माना जाना चाहिए, माना जाना चाहिए। चाहिए मतलब आदर्श, नैतिक वाक्य, नैतिक वाक्य। और हर जगह पर आप देखो, लोग PRAVACHAN सुनते हैं, उसके बाद में जाके क्या बोलते हैं, बात तो घनी चोखी करी है ना, मतलब बात बड़ी अच्छी करी, लेकिन आचरण में आनी चाहिए, फला को बदलना चाहिए। चाहिए मतलब वो होने वाला नहीं है। जिसको समझ आई वो चाहिए की भाषा में बात ही नहीं करेगा, वो या तो बदल जाएगा या वो नहीं बदलेगा, खत्म हुई बात। लेकिन हम सब लोग क्या कहते हैं, ऐसा होना तो चाहिए, होने वाला नहीं। चाहिए में परिवर्तन नहीं आता, समझ आई परिवर्तन आ गया। और एक बड़ी बात, दर्शन ज्ञान आचरण, तीन शब्द हमने सुना, सम्यक दर्शन ज्ञान चारित्राणी मोक्ष मार्ग, ठीक है। जब दर्शन ज्ञान और आचरण के बीच में अंतर है तब तक वो सम्यक नहीं है। जब तक हमारी समझ और हमारे आचरण में अंतर है तब तक वो सम्यक है ही नहीं। जब तक टाइम गैप है, जब तक दूरियां है, तब तक वो सम्यक नहीं है। एक आदमी सोचे मेरी समझ तो बहुत सही है लेकिन फिर भी मेरी स्थितियां गलत है, मेरा आचरण खराब है, तो क्या हुआ, मेरी समझ तो सही है। तो आचारांग सूत्र स्पष्ट कहता है कि जो जानता है वो करता नहीं, जो करता है वो जानता नहीं। अगर समझ सही है तो व्यवहार में है, व्यवहार में नहीं है तो समझ सही नहीं। और ऐसा भी मत सोचना कि समझ सही होने का मतलब एक बार हो गई तो हमेशा हो गई, या एक बार नहीं हुई तो हमेशा नहीं होने वाली है। किसी समय नहीं हुई तो इस समय हो सकती है, इस समय नहीं तो इसी समय हो सकती है, और अगले समय चली गई तो दोबारा आई जा सकती है। ये स्टेटमेंट्स ऐसे नहीं है कि जो परमानेंट स्टेटमेंट्स हो कि वो समझदार है मतलब ऑलवेज ही है, या वो ना समझ है यानी ऑलवेज ही रहने वाला है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। इस क्षण क्षण है, दर्शन ज्ञान चरित्र क्षण क्षण है, एक ही क्षण हो ऐसा नहीं है। कोई सोचे इन्होंने दीक्षा ले ली, इन्होंने व्रत ले लिया, इन्होंने सामायिक कर ली, इसका मतलब ये समझदार हो गए, हो गए जैसा कुछ नहीं होता। इस क्षण है, किसी क्षण नहीं है, फिर किसी क्षण है। इस समझ का दीप ऐसा ही चल रहा है। इसीलिए अपने आप में देखना, ऐसा मत मानना कि हम नहीं है तो नहीं हो सकते, ऐसा मत मानना हम हैं तो हम तो हमेशा ही रहने वाले हैं। नहीं, अगर हमेशा ही सब कुछ रहने वाला होता तो फिर अप्रमत्त रहने की बात क्यों कहते, क्यों महावीर को कहना पड़ता समयम गोयम मा पमाय, बार बार कहना पड़ा ना। और गौतम को भी, मतलब गौतम किसको नाम है, उसको भी बार बार कहना पड़ रहा है कि समय मात्र का प्रमाद मत कर। ऑल्दो एक वर्ड केवल गौतम को ही नहीं कहा गया है, इस सेंटेंस का कुछ और मीनिंग भी है, लेकिन हम मोटा मोटी जो प्रचलित मीनिंग है उसकी बात भी करें तो गौतम स्वामी को ये कहना पड़ रहा है कि समय मात्र का भी प्रमाद ना हो, यानी क्या हुआ कि सही समझ होने पर भी समय में प्रमाद हो गया तो समझ गायब। तो जब तक दर्शन ज्ञान चरित्र तीनों एक ही रूप नहीं है तब तक सम्यक नहीं है। अगर सम्यक है तो तीनों एक साथ होते हैं। इसीलिए देखो, हमारी समझ का होना ही हमारा चरित्र है। कोई चरित्र को किसी आदर्श पैमाने में ना तोले। चरित्र के लिए कोई आदर्श पैमाना, कोई फ्रेम नहीं है कि हम इस तरह के कंडक्ट के फ्रेम में फिट होते हैं तो हमारा चरित्र सम्यक होता है, हम इस तरह के कोड ऑफ कंडक्ट के फ्रेम में फिट नहीं होते हैं तो हमारा सम्यक चरित्र नहीं होता है। जैसा कि आज दिन तक चला आ रहा है, आज दिन तक धार्मिक पुरुषों ने इसी तरह की व्याख्याएं करी है कि जो इस इस तरीके का आचरण करता है तो सम्यक चरित्र है, जो इस इस तरीके का आचरण नहीं करता है तो सम्यक चरित्र नहीं है।
जबकि आचरण के सारे मानदंड किसी भी व्यक्ति पर एक सरीखे लागू हो कैसे सकते? क्योंकि हम सब लोग चेतन हैं, हम मशीनों से पैदा होने वाले जड़ पदार्थ थोड़ी है कि एक तरह की डाई डाल दो तो एक जैसे सारे प्रोडक्ट्स आ जाएंगे। Is it possible? मशीनों में डाई लगती है, डाई को एक आकृति बना लेते हैं, उसके बाद में जो भी सामान डालते हैं वो उसी आकृति का बनकर के पैदा हो जाता है। पर इंसानों में कभी संभव है क्या ऐसा? इसलिए चारित्र का कोई फिक्स फ्रेम नहीं है कि फ्रेमवर्क कर लो फिर आदमी को उसमें फिट करते जाओ वो सम्यक चारित्र हो जाएगा। तब तो स्थानकवासी अपने फ्रेम बना के घूमते हैं, मंदिर मार्गी अपना फ्रेम घुमा बना के घूमते हैं, दिगंबर अपना फ्रेम बना के घूमते हैं, तेरा पंथ अपना फ्रेम बना के घूमेगा, हिंदू अपना फ्रेम बना के घूमेगा, मुस्लिम अपना फ्रेम बना के घूमेगा, हर धर्म वाला अपना अपना एक फ्रेम बनाएगा और जो बना ही रहा है, और लोग उसी में घूमना पसंद कर रहे हैं, और लोग उसी में फिट होने की कोशिश कर रहे हैं। और इसीलिए दिन भर सोचते हैं कि हम आचरण से वैसा बन जाए वैसा बन जाए। आचरण से किसी के जैसा बनना ही नकल करना है, कॉपी करना है। वो सम्यक नहीं हो सकता जो कॉपी किया जाएगा। सम्यक क्या होगा? जब हमारी समझ, हमारा होना, हमारा जीना तीनों अपने भीतर ऑथेंटिक हो, तीनों सजग हो, तीनों सावधानता से हो। और सावधानी आती है तो पूरे में आएगी, चाहे वो क्षण में आए, अगले क्षण चली जाए, लेकिन जब आएगी वो पूरे में आएगी। अगर ये बात हमारी समझ आ पा रही है तो हम समझ पाएंगे अपने विभावों के विज्ञान को कि क्या गड़बड़ी हो जाती है हम लोगों से। हम सारे लोग इन आदर्श बातों को समझ नहीं पाते, लेकिन रटते जाते हैं, पकड़े जाते हैं, बोले जाते हैं, और इसकी वजह से हम वर्तमान के साथ समायोजित ही नहीं हो पाते। वर्तमान के साथ हम वर्तमान में रह ही नहीं पाते। हम वर्तमान में नहीं रह करके हमेशा भूत भविष्य की कल्पनाओं में, सुंदर कल्पनाओं में रहते हैं। और कल्पना चाहे कितनी भी सुंदर हो, कल्पना कल्पना है और यथार्थ यथार्थ है। सम्यक दर्शन सुंदर कल्पना का नाम नहीं है, सम्यक दर्शन यथार्थ दर्शन का नाम है। और वह यथार्थ दर्शन होना पर ही हम धार्मिक होते हैं। और यथार्थ दर्शन उसको होता है जो पकड़ने की आदत से मुक्त हो रहा है, जो स्वीकार भाव में आ रहा है, जो घटनाओं को एज it is देखता है, जो किसी तरह से मन के मन को तुला पर नहीं रखता और किसी को किसी प्रकार के कटघरे में नहीं खड़ा करता। मानसिक रूप से ना मुजरिम बनता है, ना मुजरिम बनाता है, ना वकील बनता है, ना जज बनता है। अगर उसको जज ही बनना है तो मात्र और मात्र अपने भावों का जजमेंट करता है कि मेरा भाव कब कहाँ कैसे हो रहा है, फिर उसका साक्षी बनता है। वो आदमी सम्यक दर्शन को उपलब्ध होता है। ऐसा सम्यक दर्शन हम सबको उपलब्ध हो, हम सब स्वाध्याय कर पाए तो हम अपने जीवन में समस्त दोषों और तनावों से मुक्त हो पाएंगे। यही मंगल भावना। ओम शांति, ओम शांति।